हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आपका स्वागत है YouTube channel India old age में। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम लोग जैन धर्म से संबंधित संगीतियों के बारे में पढ़ेंगे और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमें Facebook पे लाइक और शेयर करें, Twitter पे हमें फॉलो करें और WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिल सके मिल सकें। देखिए स्टूडेंट्स, हमने जैन धर्म से संबंधित संपूर्ण जानकारी पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ ली है और यहाँ पर हम जैन संगीतियों के बारे में पढ़ेंगे। और जैन संगीतियों के बारे में आपको बता देती हूँ कि कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जैन धर्म में और बौद्ध धर्म में ये जो अपनी अपनी समितियाँ हुई हैं इनके बारे में एग्जाम में काफ़ी कुछ पूछा जाता है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं बताऊंगी कि समिति होती क्या है और ये क्यों आयोजित क्यों की जाए क्यों आयोजित की जाती थी। तो देखिए स्टूडेंट्स, संगीति का अर्थ है सभा और समिति, ठीक है। तो सभा और समिति क्यों की जाती है? किसी धर्म विशेष के बारे में बताने के लिए या फिर किसी विशेष बात को बताने के लिए लोगों को इकट्ठा किया जाता है, उनको समझाया जाता है, उनको बताया जाता है, उनके फ़ायदे नुकसान सब बताए जाते हैं। तो यही सभा और संगीति होती है, ठीक है। तो इसी प्रकार से जैन जैन और बौद्ध बौद्ध धर्म दोनों ने ही अपने अपने धर्मों का प्रचार प्रसार करने के लिए संगीत संगीतियाँ आयोजित की थी। और बौद्ध धर्म में इसमें चार संगीतियाँ हुई हैं तथा जैन धर्म में दो संगीतियाँ हुई हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर जैन धर्म से संबंधित दो सभाओं के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, प्रथम जैन सभा, तो प्रथम जैन सभा ये तीन सौ ईसा पूर्व में हुई थी और ये चंद्रगुप्त मौर्य के काल में हुई थी और ये पाटलिपुत्र में हुई थी, ठीक है। और ये स्थूलभद्र की अध्यक्षता में हुई थी, ठीक है। अब ये भी यहाँ पर ये क्वेश्चन आ रहा है कि ये संगीति क्यों हुई थी, प्रथम जैन सभा क्यों हुई थी। तो देखिएगा, मगध में क्या होता है कि बारह वर्ष का कोई अकाल पड़ता है और उस टाइम पे क्या होता है कि कई लोग बाग ऐसे हैं जो जैन धर्म को मानने वाले थे, वो कई तो इसके इनके स्थूलभद्र जी की अध्यक्षता में और कई हैं वो भद्रबाहु जी की अध्यक्षता में अलग अलग भागों में बंट जाते हैं। और स्थूलभद्र वाले हैं वो उत्तर दिशा में जाते हैं जैन धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए, और जो आपके भद्रबाहु जी के नेतृत्व वाले लोग बाग हैं वो दक्षिण दिशा में जाते हैं, जिनका सबसे ज़्यादा प्रभाव है कर्नाटक में पड़ा था। अब क्या होता है कि जैसे ही अकाल ख़त्म होता है तो ये लोग बाग वापस मगध में आते हैं, ठीक है। और इनमें इतना ज़्यादा विवाद हो जाता है कि ये अपने अलग अलग रूल बना लेते हैं, अलग अलग मान्यताओं को मानने लग जाते हैं, ठीक है। तो दोनों में विवाद हो गया था। इसी प्रसंग को सुलझाने के लिए जैन धर्म की ये प्रथम जैन संगीति हुई थी और इसके अध्यक्ष बने थे स्थूलभद्र और जो दो भागों में डिवाइड हो गई, जैन धर्म है वह दो भागों में बंट गया था इस, इस समय। जो सबसे विशेष काम हुआ था वो दो भाग थे, दिगंबर और श्वेतांबर, ठीक है। दिगंबर हैं इनके नेतृत्व करता थे भद्रबाहु जी और श्वेतांबर इनके थे स्थूलभद्र जी। अब जो भद्रबाहु उन्होंने इनकी बातों को नहीं माना था, इस सभा में भी इन्होंने अपना रोल नहीं किया था, कुछ भी ये नहीं आए थे, ठीक है। अब देखिएगा ये जो प्रथम जैन सभा है इसके क्या कार्य थे। तो इस प्रथम जैन सभा में जो बारह अंग है जैन धर्म के, जो प्रधान भाग बारह जो अंग है जिनको आगम भी कहा जाता है, इनका संपादन हुआ। और ये बारह अंग हैं ये इस प्रकार से हैं: आचारांग, सूत्रीकृतांग, स्थानांग, समवायांग, भगवती, ज्ञाता, उपासक, दशांग, अंतकृत दशा, अनुत्तरोपपातिक दशा, प्रश्न व्याकरण, विपाक, दृष्टिवाद। और ये तो आपके बारह क्या हो गए, अंग हो गए। और इन्हें गणी पिटक या फिर द्वासांग द्वादशांगी भी कहा जाता है, ठीक है। और जो अब मैंने आपको पहले बताया कि जो जैन प्रथम जैन सभा, इसमें जैन धर्म है वह दो भागों में बट गया था, दिगंबर और श्वेतांबर। दिगंबर और श्वेतांबर के बारे में भी हमने काफ़ी कुछ पहले वाले वीडियोज में बताया, वहाँ पर आप देखिएगा। दिगंबर के जो नेतृत्व करता है वो कौन थे, भद्रबाहु जी, और श्वेतांबर के थे स्थूलभद्र जी, ठीक है। दिगंबर वाले बोलते हैं कि भाई कपड़े नहीं पहनने चाहिए जो मैन इनमें है, और चारों दिशाओं को ही मानना चाहिए कपड़े, और जैसे कि महावीर स्वामी ने भी ये कहा है। और श्वेतांबर वाले हैं वो कहते हैं कि नहीं, हमें सफ़ेद कपड़े पहनने चाहिए, और गृहस्थों के लिए जो श्वेतांबर जो धर्म है वह सबसे सही रहता है। जो गृहस्थ लोग हैं, जो जैनी हैं, जैन धर्म को जो गृहस्थ अपनाते हैं उनमें ये ज़्यादा श्वेतांबर ही संप्रदाय के होते हैं। अब देखिए आती है अगली द्वितीय जैन सभा। तो ये द्वितीय जैन संगीति इसका आयोजन 512 ईस्वी में हुआ और वल्लभी गुजरात में द्वितीय जैन संगीति हुई थी। और ये किसकी अध्यक्षता में हुई थी, देवर्षि क्षमाश्रमण की अध्यक्षता में। इसका कार्य क्या था, जो धर्म ग्रंथ थे उनको अंतिम रूप से संकलित किया गया और लिपिबद्ध किया गया। मतलब जो द्वितीय जैन सभा है ये कब हुई थी, 512 ईस्वी में। कहाँ हुई थी, वल्लभी, कहाँ है, गुजरात में। और अध्यक्षता देवर्षि क्षमाश्रमण और कार्य धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित कर लिपिबद्ध किया गया। तो धन्यवाद। यहाँ पर हमने जैन धर्म से संबंधित जो सभाएं हुई थी उनके बारे में पढ़ा और आगे भी बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।